चलिए क्लास शुरू करते हैं एक और नया चैप्टर Biomolecules. तो क्लास इस चैप्टर में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि किन मॉलिक्यूल्स को हम Biomolecules कहते हैं और क्यों कहते हैं और ये हमारे लिए किस प्रकार से इंपॉर्टेंट हैं। तो क्लास सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि अब तक जो हमारी साइंटिफिक नॉलेज है उसके हिसाब से ये तो हम जानते हैं कि जो हमारा ब्लू प्लैनेट अर्थ है, यहाँ पर जीवन डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, जैसे कि एनिमल्स या फिर हम ह्यूमंस और प्लांट्स। और अगर हम ये सोचें कि वो क्या प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमको यानी कि लिविंग थिंग्स को एक नॉन लिविंग थिंग से सेपरेट कर सकती है, तो क्लास इसमें जो सबसे मेन प्रॉपर्टी है वो ये है कि हम ह्यूमन या प्लांट्स या कोई भी एनिमल सभी ग्रो करते हैं और लाइफ की डिफरेंट स्टेजेस तक पहुँचते हैं। और चाहे एनिमल्स हो, हम ह्यूमंस हो या फिर प्लांट्स हो, इन सभी में एक खास प्रॉपर्टी होती है, दैट इज रिप्रोडक्शन। यानी कि एनिमल्स और प्लांट्स अपने जैसी स्पीसीज को रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इस रिप्रोड्यूशन के थ्रू ये जो लिविंग सिस्टम है ये अर्थ पर लगातार चलता रहता है। और क्लास यहाँ पर हम अर्थ पर मौजूद जिस लिविंग सिस्टम की बात कर रहे हैं, क्या आप जानते हैं कि ये जो लिविंग सिस्टम है ये जिन मॉलिक्यूल से बना होता है उन्हीं मॉलिक्यूल्स का एक बहुत बड़ा हिस्सा होते हैं Biomolecules. यानी कि एक लिविंग सिस्टम को बनाने में Biomolecules का बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन होता है। तो क्लास इस चैप्टर में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि जिन मॉलिक्यूल्स से लिविंग सिस्टम बने होते हैं उनको हम Biomolecules कहते हैं, बट एक्चुअल में किन मॉलिक्यूल्स को हम Biomolecules की कैटेगरी में रखते हैं। तो आइए क्लास थोड़ी जान पहचान कर लेते हैं Biomolecules के साथ। अगर हम Biomolecules को एक लाइन में डिफाइन करना चाहें तो इसकी बहुत सिंपल डेफिनेशन है, नॉन लिविंग कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स। तो क्लास यहाँ से हमको दो बातें मालूम चलती है कि एक तो Biomolecules खुद नॉन लिविंग होते हैं, चाहे वो लिविंग सिस्टम को बनाने के लिए जिम्मेदार हों, और दूसरा कि वो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो क्लास अब देखते हैं कि इस कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स का मीनिंग क्या है। कॉम्प्लेक्स से हमारा मीनिंग है ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनका कंपोजिशन बहुत कॉम्प्लेक्स हो, यानी कि जिनको आसानी से समझा ना जा सके, इसके साथ साथ जिनका स्ट्रक्चर भी कॉम्प्लेक्स हो, यानी कि उनके स्ट्रक्चर को भी समझना बहुत आसान ना हो। तीसरा, डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, यानी कि जिनकी स्टडी करना या जिनको समझना ईजी ना हो। तो क्लास इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि Biomolecules के कंपोजिशन को स्टडी करना, उनके स्ट्रक्चर को समझना और उनकी डिटेल स्टडी करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। और क्लास यहाँ पर एक बात इंपॉर्टेंट है कि ये जो Biomolecules होते हैं जो कि खुद नॉन लिविंग होते हैं, इनकी वजह से लिविंग सिस्टम्स के अंदर बहुत सारे केमिकल प्रोसेसेस होते हैं। और ये जो केमिकल प्रोसेसेस किसी लिविंग सिस्टम में होते हैं, इनको स्टडी किया जाता है बायोकेमिस्ट्री के अंतर्गत। तो क्लास, अब आप ये जान चुके हैं कि biomolecules non living complex molecules होते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन अभी भी है कि Biomolecules एक्चुअल में होते क्या हैं, वो कौन से मॉलिक्यूल्स होंगे जिनको हम Biomolecules कहेंगे। तो चलिए देखते हैं। अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट Biomolecules की बात करें तो उनमें आते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड्स और लिपिड्स। इनके अलावा भी कई Biomolecules होते हैं, बट मेजरली हम इन्हीं को कंसिडर करते हैं। और क्लास, ये तो हम जानते हैं कि Biomolecules खुद तो नॉन लिविंग मॉलिक्यूल्स होते हैं, बट जब ये नॉन लिविंग Biomolecules आपस में इंटरेक्ट करते हैं तब ये लाइफ को जनरेट कर सकते हैं। और इस तरह के कॉम्बिनेशन से, या हम यूँ कहें कि नॉन लिविंग Biomolecules के कॉम्बिनेशन से ही हमको लाइफ देखने को मिलती है। और इस प्रकार से हमारे अर्थ के हर कोने पर आज लाइफ मौजूद है, चाहे हम सरफेस की बात करें, आकाश की बात करें, या फिर हम जल या अंडर वाटर की बात करें। और हर जगह मिलने वाली लाइफ में जो एक चीज़ कॉमन है वो ये है कि हर जगह इन Biomolecules के कॉम्बिनेशन ही लाइफ को लगातार रन कर रहे हैं। तो क्लास, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि Biomolecules क्या होते हैं और वो किस प्रकार से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए कुछ Biomolecules को वन बाय वन स्टडी करते हैं।